नमस्कार चात्रों मैं डॉक्टर हेमलेता काटे हिंदी विभाग बड़ा से बेसाई कोलेज पाटन शिवाजी विश्विद्याले के बेभाग दोन के हिंदी के अंतरगत सिमिस्टर दो अर्थात पेपर नंबर पांच के लिए जो रोजगार परक हिंदी पेपर रखा गया है उसमें जो हिंदी के मुहावरे है और उसका अर्थ है इसका अध्यान आज हम करेंगे इसके पुर्व हमने अन्य घटकों का परीजे देख लिया है आज हम जो मुहावरे अध्यान के लिए रखे गये है उसका अर्थ क्या है ये देखने का प्रयास करेंगे एक बात ध्यान म रखिये आपको इन मुहावरों का वाक्तियों में प्रयोग नहीं करना केवल मुहावरे और उनका अर्थ आपको ध्यान में रखना है उनका अर्थ क्या है ये जानने से पुर्वा मुहावरा किसे कहा जाता है इसका परीचे यहां संग्षित में मुहावरा एक अर्बी भाष् का शब्द है उसका शाब्दी कर्थ होता है अब्यास शाब्दी कर्थ होता है अब्यास अतहां महवरा किसे कहा जाता है हिंदी में ऐसे वाक्यांश होते हैं जो साधारन अर्थ को छोड़ कर विशेश अर्थ वेक्त करते हैं उन्हें कहा जाता है महवरा याने विशेश आपको पता है अभीदा लक्षना वेंजना अभीदा याने शब्द का सामाने अर्थ लक्षना याने थोड़ा आगे उसका जाने वला अर्थ और वेंजना याने वेंग्यार्थ साधरन अर्थ से परिया अर्थ होता है उसे कहा जाता है वेंजना ने वेंग्यार्थ ऐसा ही आपके अध्यन के लिए जो मुहावरे है वह मुहावरे और उनका अर्थ यहां प्रस्तूत है पहला मुहावरा है आकाश तूट पढ़ना जिसका अर्थ आप जानते होंगे अकस्मिक विपत्तियों का आजाना आकाश तूट पढ़ना जिसका अर्थ है असंभव काम करना एडी चोटी का पसीना एक करना उसका अर्थ है बहुत महनत करना एडी चोटी यानि सीर से लेकर पैरों की एडी तक जब हम काम करते हैं बहुत महनत करना अगला मुहरा है अंगूठा दिखाना उसका अर्थ है समय पर धोका देना अकल के घुडे दवडाना उसका अर्थ है कल बनाए करना आटे दाल का भाव मौलूम होना इसका अर्थ है कठिनायों का ग्यान होना अगला मुहरा है कलेजा थामकर रह जाना कलेजा थाम कर रह जाना इसका अर्थ है मन मुसुसकर रह जाना मुसुसकर का अर्थ है मन के भाउं को मन में ही दबा कर रखना कलेजा थाम कर रहना इसका अर्थ है मन मुसुसकर का अर्थ है मन के भाउं को मन में ही दबा कर रखना अगला महोरा है किताब का कीडा होना, इसका अर्थ है हर समय पढ़ते रहना, कीडा होना इसा नहीं हर समय पढ़ते रहना अगला महोरा है कोलू का बैल बनना, इसका अर्थ है दिन रात परिश्रम करना अगला महोरा है घोडा बेच कर सोना, जिसका अर्थ है निशिन्त होना अगला महोरा है चार चांद लगाना, जिसका अर्थ है शुभा बढ़ाना उसके आगे महोरा दिया है छाती पर मूंग दलना, इसका अर्थ है किसी से दुख की बात कहना अगला महोरा दिया है आपके अधिन के लिए गड़े मूर्दे उखाड़ना, इसका अर्थ है पुरानी बाते याद करना गागर में सागर भरना असंबवाथ है फिर्वीस का अर्थ होता है कम अक शब्दों में अधिक कहना गागर में सागर भरना अर्थात कम शब्दों में अधिक कहना गाव पर नमक चिड़कना दुख़्ी को और दुख़्ी करना उसके आगे दिये हैं मुहौरे आपके दिन के लिए जल भून कर कोईला होना इसका अर्थ है अत्यन्त कृद्ध होना जंडा गाड़ना अधिकार स्तापित करना तोपी उच्छालना इसका अर्थ है अपमान करना अपने देखा होगा जो हमारी पुरानी कलाएं है मराटी कला में आती है लावनी उसमें लोग गीत सुनकर टोपी उच्छालते थे एक परकार को अपमानी है टोपी उच्छाले ने अपमान करना अगला है तुफान खड़ा करना उपदरो मचाना दुनिया की हवा लगना दुनिया के तौर तरीके अपना लेना दूद का दुद और पानी का पानी होना इसका अरत है सच्चा न्याई करना अगला मुवरा आपके अधिन के लिए दिया है दोती डिली होना दोती डिली होना इसका अरत है दर जाना नानी यादाना खोश उड़ जाना मुह काला करना उसका अरत है बदनाम होना सिर आखों पर लेना बहुत आदर सतकार करना इस प्रकार ये 25 मुहावरे आपके अधिन के लिए दिया है यन इन मुहावरों के अर्थों को अच्छी तरह समझने का प्रयास कीजे ध्यान में रखने का प्रयास कीजे और यहां हमारे 25 मुहावरे समाप्त होते हैं आपने ध्यान से सुना इसलिए धन्यवाद सणिन jużदो प्रयूल इसलिए קरते हैं को एम सतरूइ और यहावरे समझने का थे लिए whisper में, तो दूग एणरमन आपट्त